Hello students, I am doctor Vinod Kamble. इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं integrating technology in data collection, मतलब कि डेटा कलेक्शन जो होता है रिसर्च का, उसमें हम लोग Technology को किस तरीके से इंटीग्रेट कर सकते हैं। मतलब रिसर्च के लिए जो हम लोग को डेटा लगता है वो डेटा कलेक्ट करते समय हम लोग Technology का यूज कर से कर सकते हैं और वो यूज करने की वजह से हम लोग को क्या-क्या उसके बेनिफिट्स हो सकते हैं। सो, हमारा पहला क्वेश्चन वही है कि what are the importance of integrating technology in data collection, मतलब कि डेटा कलेक्शन करते समय हम लोग Technology को अगर यूज करते हैं तो उसका हम लोग को किस तरीके से बेनिफिट होता है। तो सबसे पहले है time and cost saving. Obviously technology जो है उसका सबसे बड़ा बेनिफिट यही होता है कि Technology की वजह से टाइम और कॉस्ट जो होता है उसका सेविंग होता है। तो सेम डेटा कलेक्शन अगर हम लोग मैनुअली करेंगे तो डेफिनेटली वहाँ पे क्या होता है कि काफी ज्यादा टाइम और कॉस्ट लगता है, because हम लोग को उसके लिए क्वेश्चनियर प्रिपेयर करना पड़ेगा, उसके प्रिंट आउट्स निकालने पड़ेंगे, फिर बाद में वो डेटा कलेक्ट करके होने के बाद में उसको स्टोर करना पड़ेगा, डिस्ट्रीब्यूट करना पड़ेगा, प्रोसेसिंग करना पड़ेगा। सो ये सब में काफी ज्यादा टाइम और कॉस्ट इन्वॉल्व होता है। लेकिन अगर सपोज हम लोग Technology को यूज करेंगे, जैसे कि हम लोग गूगल फॉर्म वगैरह होता है या फिर दूसरे जो भी डेटा कलेक्शन के Methods होते हैं उसको अगर हम लोग यूज करेंगे तो उसके वजह से क्या होगा, टाइम और कॉस्ट जो है दोनों भी बच पाएगा। Because यहाँ पे क्या होता है कि आप लोगों को सिर्फ वो जो डेटा कलेक्शन करने के लिए आपका जो भी गूगल फॉर्म है या जो भी आप लोग क्वेश्चनर यूज कर रहे हैं उसका एक लिंक जो होता है वो आपको भेजना होता है और ऑटोमेटिकली वो डेटा जो होता है आपका कलेक्ट हो जाता है और उसके लिए आप लोगों को कोई भी मैनुअल वर्क वगैरह करना पड़ता नहीं है। सो ऑब्वियसली यहाँ पे लेबर का सेविंग हो रहा है, तो लेबर का सेविंग होगा तो ऑब्वियसली कॉस्ट आपका बचेगा, प्लस बहुत ही क्विकली आप लोग यहाँ पे डेटा कलेक्ट कर पाते हो, इसके लिए यहाँ पे टाइम का भी सेविंग होता है। बाकी हम लोग फिजिकल जब डेटा कलेक्ट करते हैं तो ऑब्वियसली उसमें काफी ज्यादा टाइम जाता है, because हम लोग को हर एक रिस्पोंडेंट के पास जाना पड़ता है और फिर बाद में उनसे डेटा कलेक्ट करके लेके आना पड़ता है। लेकिन यहाँ पे क्या होता है कि हम लोग Technology का यूज करके किसी को भी हम लोग डेटा जो है वो उसका लिंक भेज सकते हैं, या फिर क्विकली हम लोग उनको क्वेश्चन पूछ के वहीं पे हम लोग क्या कर सकते हैं कि हमारे जो भी स्मार्टफोन्स वगैरह होते हैं या ऐप वगैरह होता है उसके अंदर हम लोग वो डेटा फीड कर सकते हैं। तो इस तरीके से Technology की वजह से हमारा टाइम और कॉस्ट जो होता है डेटा कलेक्शन का वो बचने में हेल्प होता है। Then second importance is massive reach out. Massive reach out का मतलब क्या होता है कि यहाँ पे कम से कम समय में आप लोग काफी सारे लोगों के पास से डेटा कलेक्ट कर सकते हो। जैसे कि सपोज ईमेल थ्रू आप लोग क्या कर सकते हो, लोगों को क्वेश्चनर भेज सकते हो, या इवन सोशल नेटवर्किंग साइट्स के ऊपर आप लोग क्या कर सकते हो, आपके जो क्वेश्चंस होते हैं वो आप लोग अपलोड कर सकते हो, या फिर गूगल फॉर्म वगैरह बना के आप लोग उसकी लिंक लोगों के साथ शेयर कर सकते हो। और उसके वजह से क्या होता है कि आपका जो क्वेश्चनर है वो काफी सारे लोग जो है उनके पास पहुँचता है और उसके वजह से आप लोग बहुत सारे लोगों से डेटा कलेक्ट कर सकते हैं। बाकी मैनुअली क्या होता है कि हम लोग बहुत ही कम लोगों के पास जा सकते हैं और उसके वजह से हम लोग कम लोगों के पास से डेटा कलेक्ट कर पाते हैं। सो दूसरा एडवांटेज Technology का यूज करने का ये होता है कि यहाँ पे काफी सारे लोगों के पास से डेटा कलेक्ट करना काफी पॉसिबल होता है, उसी को मैसिव रीच आउट बोला जाता है। मैसिव मतलब बहुत ज्यादा और रीच आउट मतलब पहुँचना।
Then third importance is improve effectivity and data accuracy. इसका मतलब क्या होता है कि जब हम लोग मैनुअल डेटा कलेक्ट करते हैं तो उसमें डेटा कलेक्ट करके जब हम लोग लेके आते हैं और उसका एंट्री करते हैं तो उसमें काफी सारे मिस्टेक्स वगैरह हो सकते हैं। पर यहाँ पे क्या होता है कि Technology यूज करने की वजह से आपने काफी बार देखा होगा कि वहाँ पे हम लोग क्या कर सकते हैं, एक्यूरेट डेटा कलेक्ट कर सकते हैं। और दूसरा क्या है कि यहाँ पे हम लोग को पता भी चलता है कि डेटा कौन से दिन पे आया था, कौन से टाइम पे आया था, या वो पर्सन का नाम क्या था, उसका ईमेल आईडी क्या था, उसका लोकेशन क्या था, ये सारा इन्फॉर्मेशन हम लोग को यहाँ पे मिल पाता है। तो ऑब्वियसली यहाँ पे क्या हो रहा है, इफेक्टिविटी से और एक्यूरेसी से हम लोग डेटा यूज कर पा रहे हैं because हम लोग यहाँ पे Technology का यूज कर पा रहे हैं। Then next one is real time report. मतलब कि जब हम लोग पेपर फॉर्म में डेटा कलेक्ट करते हैं तो ऑब्वियसली वहाँ पे रियल टाइम, रियल टाइम का मतलब क्या होता है, on the spot report generate करना या फिर हम लोग को डेटा कितना आया है, क्या आया है, वो देखना पॉसिबल नहीं होता है। लेकिन जब हम लोग Technology का यूज करते हैं और डेटा कलेक्ट करते हैं तो वहाँ पे हम लोग को ऑन the spot report मिलता है। जैसे आप लोगों ने अगर सपोज गूगल फॉर्म बनाया और उसका लिंक किसी के साथ शेयर किया, सो कितने लोगों ने आपका जो गूगल फॉर्म है उसका क्वेश्चनर भरा हुआ है तो आप वो तुरंत देख सकते हो। या सपोज किसी पर्सन को आपने क्वेश्चनर दिया और उसको बोला कि ये फिलअप करो, आपको तुरंत गूगल फॉर्म का जो आप लोग ओपन करोगे तो उसके अंदर आप लोगों को दिखाई देगा, जैसे उन्होंने वो जो वहाँ पे क्वेश्चनर है वो सबमिट किया वैसे ही वो आपके गूगल फॉर्म के अंदर आपको दिखाई देगा कि उनका डेटा आ चुका है करके। सो, यहाँ पे Technology का यूज करने की वजह से क्या होता है कि डेटा जो है उसका रिपोर्ट हम लोग को रियल टाइम में मतलब ऑन the spot मिलता है, हम लोग को उसके लिए वेट नहीं करना पड़ता है। And the last one is time to go digital. मतलब क्या कि ये डिजिटल वर्ल्ड में हम लोग रह रहे हैं जहाँ पे Technology का यूज जो है हर एक जगह पे हो रहा है, तो डेफिनेटली डेटा कलेक्शन के लिए भी Technology का यूज जो है होना जरूरी है। उसकी वजह से क्या होता है, जैसे हम लोगों ने देखा कि टाइम और कॉस्ट भी बचता है, आप काफी सारे लोगों के पास से यहाँ पे डेटा जो है कलेक्ट कर पाते हो और आपके डेटा की एक्यूरेसी जो होती है काफी ज्यादा बढ़ती है। सो, ये डिजिटल वर्ल्ड है और उसके वजह से डिजिटली डेटा कलेक्ट करना भी काफी ज्यादा जो रिसर्चर के लिए होता है वो बेनिफिशियल होता है। तो ये हमने इंपॉर्टेंस देखे कि Technology किस तरीके से डेटा कलेक्शन में हेल्प करती है। अभी हम लोग को देखने methods of data collection using Technology, जिसमें सबसे पहले ऑनलाइन सर्वे। ना ऑनलाइन सर्वे मतलब जैसे मैं आप लोगों को बता रहा था कि गूगल फॉर्म वगैरह होता है, तो आप गूगल फॉर्म वगैरह बना सकते हो या मंकी सर्वे डॉट कॉम करके एक वेबसाइट है, वहाँ पे आप लोग क्वेश्चनर बना सकते हो और उसका लिंक जो है आप लोगों के साथ शेयर कर सकते हो और लोगों को रिक्वेस्ट कर सकते हो कि वो लोग आपके क्वेश्चनर को भरे। तो ये एक मेथड होता है यहाँ पे Technology यूज करके डेटा कलेक्शन का, जहाँ पे आप लोग क्या कर सकते हो, ऑनलाइन सर्वे कर सकते हो। मतलब वहाँ पे आप लोग क्वेश्चनर बना के लोगों को भेज सकते हो और वो लोग आपको क्वेश्चनर जो फिलअप करके दे सकते हैं, आपको वहाँ पे पर्सनली मिलने की जरूरत नहीं पड़ती है और ऑब्वियसली उसकी वजह से आपका टाइम और कॉस्ट जो है कम होता है।
Then hand held devices. Now hand held devices का मतलब क्या होता है, जैसे कि सेल फोन होता है, आईपैड होता है, आईपॉड होता है, ब्लैकबेरी या बहुत सारे हैंड हेल्ड कंप्यूटर्स होते हैं छोटे छोटे, तो उसको हम लोग क्या बोलते हैं, हैंड हेल्ड डिवाइसेस। मतलब ऐसे डिवाइसेस जिसको हम लोग हाथ में कैरी कर सकते हैं। अभी ये डिवाइसेस क्या होते हैं, इसके अंदर अलग अलग ऐप वगैरह होते हैं और उसके वजह से क्या होता है कि डेटा कलेक्शन जो होता है काफी ईजी होता है। सो ये हैंड हेल्ड डिवाइसेस जो होते हैं उसके वजह से आप लोग किसी को भी आपका जो क्वेश्चन है वो भेज सकते हो और वो लोग क्या कर सकते हैं कि ये जो हैंड हेल्ड डिवाइसेस होते हैं उनके हाथ में ही होते हैं, उसकी वजह से वो क्विकली क्या कर सकते हैं, आपके क्वेश्चन जो है उसको भर के दे सकते हैं। सो आपका डेटा कलेक्शन जो होता है उसका दूसरा एक मेथड होता है hand held devices. Hand held devices के थ्रू आप लोग क्या कर सकते हो, यहाँ पे डेटा कलेक्ट कर सकते हो। देन टेक्स्ट मैसेजेस, यहाँ पे आप लोग क्या कर सकते हो, लोगों को आपका क्वेश्चन जो होता है उसका टेक्स्ट भेज सकते हो और वहां पे आप लोग उनको ऑप्शंस भी दे सकते हो, जिसके थ्रू वो लोग क्या कर सकते हैं, आपका जो क्वेश्चनर है वो भर सकते हैं। And the last one is social networking. ना बहुत सारे सोशल नेटवर्किंग साइट्स होते हैं जहां पे आप लोग क्या कर सकते हो कि आपकी क्वेश्चनर जो होते हैं वो अपलोड कर सकते हो, या आजकल आप लोगों ने देखा होगा कि यूट्यूब वगैरह के ऊपर लोगों का ओपिनियन लिया जाता है, जहां पे वो लोग क्या करते हैं क्वेश्चन पूछते हैं और उसके ऑप्शंस वगैरह देते हैं, उसमें आप लोगों को क्लिक करना होता है जो भी आपको ओपिनियन होगा वो। तो इस तरीके से सोशल नेटवर्किंग साइट जो होती है उनका भी यूज किया जा सकता है यहाँ पे डेटा कलेक्शन करने के लिए। सो, इस तरीके से इस वीडियो के अंदर हम लोग ने देखा कि किस तरीके से Technology जो है वो डेटा कलेक्शन में हेल्प करता है, और दूसरा हम लोग ने देखा कि Technology का यूज करके कौन से कौन से मेथड के थ्रू हम लोग यहाँ पे डेटा कलेक्ट कर सकते हैं।